हेलो नमस्कार, मैं dr rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बातचीत करेंगे आधुनिक साहित्य की प्रवृत्तियां डॉक्टर नामवर सिंह द्वारा लिखी गई एक बहुत ही बेहतरीन पुस्तक के ऊपर, जिसके अंतर्गत हम उसके पहले कालखंड छायावाद पर बातचीत करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि नामवर सिंह ने छायावाद नाम से सन 1955 ईस्वी में एक बुक लिखी थी और फिर इसके बाद सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में उन्होंने आधुनिक साहित्य की प्रवृत्तियां नाम से बुक लिखी, जिसके अंतर्गत उन्होंने आधुनिक साहित्य की जो मुख्य प्रवृत्तियां रही हैं, छायावाद, रहस्यवाद, इसके बाद प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, इन सब पर विचार किया है। तो हम उसके पहले खंड पर बातचीत करेंगे और ये लेक्चर आप सभी के लिए सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों पैटर्न के दृष्टिकोण से बनाया गया है और नामवर सिंह के प्रमुख कथनों पर भी विशेष तौर पर ध्यान दिया गया है। तो चलते हम बात करते हैं सीधे कि भूमिका में नामवर सिंह क्या लिखते हैं। उन्होंने भूमिका को लिखते हुए जो उसकी शुरुआत की है वही काफ़ी इंटरेस्टिंग आपको लगेगी। और वे लिखते हैं कि विभिन्न साहित्यिक वादों के उत्थान और पतन के इतिहास से परिचित अध्येता जानते हैं कि हर वाद अपने साहित्य एवं समाज के विशेष परिवेश से अभिन्न रूप से जुड़ा हुआ है और उसके आंदोलन के पीछे एक इतिहास है। तो ये कथन किसका है? नामवर सिंह का। इसके बाद हम दूसरा कथन देखते हैं। यहाँ पर भूमिका के अंतर्गत ही वे लिखते हैं कि हिंदी में साहित्य रचना के क्षेत्र में जितने वाद नहीं हैं उनसे कहीं अधिक आलोचना में पढ़ाए जा रहे हैं। जितनी जल्दी यह बकवास बंद हो उतना ही अच्छा हो। साहित्य का कल्याण इसी में है। देख रहे हैं कि नामवर सिंह बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर कर रहे हैं कि हिंदी साहित्य रचना के क्षेत्र में जितने वाद नहीं हैं उससे ज़्यादा हिंदी आलोचना में वादों को पढ़ाया जा रहा है। और ख़ासतौर से आप जब एग्जाम में जाते होंगे तमाम वादों से संबंधित उनके क्रम के बारे में पूछ लिया जाता है और कई बार कन्फ्यूजन सा होने लगता है कि किसका क्रम पहले है किसका क्रम बाद में है। ठीक है, तो उसी के तरफ ये संकेत कर रहे हैं कि जितने वाद नहीं है आलोचना विधा के अंतर्गत उससे ज़्यादा वाद पढ़ाए जाते हैं, इसको बंद करना चाहिए। बाकी कथन आप समझ गए होंगे। आगे वे लिखते हैं कि आधुनिक हिंदी साहित्य में छायावाद, रहस्यवाद, प्रगतिवाद एवं प्रयोगवाद चार ही प्रवृत्तियां निश्चित रूप से इतिहास सम्मत हैं, जिन्हें वाद के रूप में प्रचलन करने की मान्यता प्राप्त है। तो अब भूमिका के माध्यम से ही आप सभी नामवर सिंह के मंतव्य से बिल्कुल परिचित हो गए होंगे कि वो इन विभिन्न वादों के बीच किन किन वादों की चर्चा करना चाहते हैं, छायावाद, रहस्यवाद, प्रगतिवाद और प्रयोगवाद।
इस पर मैं भी इसलिए जोर दे रहा हूं कि कई बार नामवर सिंह के कथन अगर आ जाते हैं या फिर छायावाद, रहस्यवाद, प्रगतिवाद या प्रयोगवाद से संबंधित कोई कथन है और ऑप्शन में नामवर सिंह दिया गया है तो एक बार जरूर आप ठहर कर उन विकल्पों पर विचार करेंगे क्वेश्चन के अनुसार। अब चलते हैं, बात करते हैं छायावाद के ऊपर। छायावाद के संदर्भ में लिखते हुए नामवर सिंह लिखते हैं कि छायावाद विशेष रूप से हिंदी साहित्य में रोमांटिक उत्थान की वह काव्यधारा है जो लगभग ईस्वी सन 1918 से 1936 यानी कि उच्छ्वास से युगांत तक की प्रमुख युगवाणी रही है। तो आप देख रहे हैं कि पहले ही कोटेशन में छायावाद के समय सीमा को बता दिया गया है कि 1918 से लेकर 1936 का जो दौर रहा है वो छायावाद का रहा है। और कितनी ही चतुराई से नामवर सिंह ने यहाँ पर रचनाओं को भी लिख दिया है कि उच्छ्वास और युगांत, यानी कि उच्छ्वास जो है वो प्रारंभिक समय की रचना है और युगांत जो है छायावाद के अंतिम समय की रचना है। और उन्होंने इस वाक्य का अंत किया युगवाणी नाम से, जो कि आप जानते हैं कि एक रचना के तौर पर भी है, लेकिन यहाँ पर युगवाणी का मतलब है एक पूरे युग को प्रदर्शित करने वाला शब्द। तो आप पहले कोटेशन के माध्यम से ही आपके दिमाग में आ गया होगा कि नामवर सिंह छायावाद के संदर्भ में क्या कहते हैं। उन्होंने रोमांटिक उत्थान की वह काव्यधारा इसे माना है जो जिसका समय 1918 से लेकर 1936 के बीच में है, और उच्छ्वास युगांत दो रचनाओं के बीच का जो समय है वही क्या है, छायावाद का समय है। आगे वे बात करते हैं कि जिसमें प्रसाद, निराला, पंत, महादेवी प्रभृति मतलब आदि मुख्य कवि हुए हैं और सामान्य रूप से भावोच्छ्वास प्रेरित स्वच्छंद कल्पना वैभव की वह स्वच्छंद प्रवृत्ति है जो देश कालगत वैशिष्ट्य के साथ संसार की सभी जातियों के विभिन्न उत्थानशील युगों की आशा आकांक्षा में निरंतर व्यक्त होती रही है। तो पहले वाक्य में उन्होंने, बल्कि पहले पैराग्राफ में उन्होंने छायावाद की समय सीमा और कुछ रचनाओं के बारे में बात किया। फिर इसके बाद छायावाद के जो प्रमुख कवि हैं और प्रवृत्ति रही है उस पर उन्होंने चर्चा किया है। आगे बात करते हैं उनका जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट कोटेशन यहाँ पर आ रहा है कि स्वच्छंदता व स्वच्छंदता की उस सामान्य भावधारा की विशेष अभिव्यक्ति का नाम हिंदी साहित्य में छायावाद पड़ा है। अगर ये कोटेशन आ जाए तो तुरंत आपके दिमाग में आना चाहिए ये नामवर सिंह द्वारा कहा गया है। नामवर सिंह उस समय में छायावाद क्या है उस पर बातचीत कर रहे हैं और तमाम विद्वानों को उन्होंने शामिल किया है, जिसमें हम देख रहे हैं कि कौन-कौन से विद्वान हैं।
लिखते हैं कि छायावाद क्या है, प्रश्न का उत्तर देते हुए मुकुटधर पांडे ने लिखा है कि अंग्रेजी या किसी पाश्चात्य साहित्य अथवा बंग साहित्य की वर्तमान स्थिति की कुछ जानकारी रखने वाले तो सुनते ही समझ जाएंगे कि यह शब्द मिस्टिसिज्म के लिए आया है। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि अगर मिस्टिसिज्म शब्द का प्रयोग किसने किया था तो मुकुटधर पांडे ने किया था। और छायावाद पर सबसे पहले अगर किसी ने विचार किया है तो मुकुटधर पांडे ने ही किया है। और इसका नामकरण एक तरीके से उन्होंने ही शारदा पत्रिका जो कि जयपुर से प्रकाशित होती थी उसमें इसका उल्लेख किया था। आगे मुकुटधर पांडे की तरह ही एक और विद्वान की चर्चा यहाँ पर नामवर सिंह करते हैं कि इसी प्रकार सुशील कुमार, सुशील कुमार को आप लोग बहुत कम जानते होंगे, प्रायः हिंदी के विद्यार्थी सुशील कुमार से कम ही परिचित हैं, छायावाद के संदर्भ में ही इनका नाम आता है। सुशील कुमार वाले निबंध में भी छायावादी कविता को कोरे कागज की भांति अस्पष्ट, निर्मल ब्रह्म की विशद छाया, वाणी की नीरवता, निस्तब्धता का उच्छ्वास एवं अनंत का विलास कहा गया है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि छायावाद की कई प्रवृत्तियों का उल्लेख किया जा रहा है। ये प्रवृत्तियां आपको जो क्वेश्चन आते हैं छायावाद की प्रवृत्तियों से संबंधित क्वेश्चन आएंगे तो वहां पर काम में आ सकता है कि कोरे कागज की भांति अस्पष्ट, निर्मल ब्रह्म की विशद छाया, वाणी की नीरवता, निस्तब्धता का उच्छ्वास और अनंत विलास के रूप में देखा एक निबंध के अंतर्गत छायावादी कविता को सुशील कुमार ने। आगे बात करते हुए लिखते हैं कि छायावाद के लिए मिस्टिसिज्म शब्द के आते ही रहस्यवाद शब्द की बुनियाद पड़ गई। जैसे ही छायावाद के लिए मिस्टिसिज्म का प्रयोग होना शुरू हुआ था, वैसे ही धीरे धीरे रहस्यवाद के बारे में भी लोगों ने बातचीत करना शुरू कर दिया। सुकवि किंकर छद्म नामधारी आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी। देख रहे हैं कि आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के पहले किन किन विशेषणों का प्रयोग किया गया है। सुकवि किंकर छद्म नामधारी आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के आजकल के हिंदी कवि और कविता, जो कि सरस्वती 6 मई 1927 में प्रकाशित निबंध से पता चलता है कि जिन कविताओं को और लोग छायावाद कहते थे उन्हीं को वे रहस्यवाद कहना चाहते थे। तो अब क्लियर हो गया होगा कि जो आजकल के हिंदी और हिंदी कवि और कविता नाम का निबंध है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी का। अगर ये परीक्षा में आए तो आप तुरंत इसका सही जवाब बता दें। तो नामवर सिंह कहते हैं कि जिसको आज लोग छायावाद कहते हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने उसे रहस्यवाद कहना चाहते थे, लेकिन मुकुटधर पांडे ने जहां उनमें आध्यात्मिकता देखते थे, वहां आचार्य द्विवेदी के लिए वे अन्योक्ति पद्धति से अधिक न थी। कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि छायावाद को अन्योक्ति पद्धति किसने कहा है, तो यहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी का नाम आता है। और आध्यात्मिकता देखने का प्रयास किसने किया था, तो वहां पर मुकुटधर पांडे का नाम आ रहा है। और रहस्यवाद की बात जब होती है तो वो महावीर प्रसाद द्विवेदी से जुड़ता है।
आगे वे लिखते हैं कि छायावाद का प्रचलित अर्थ समझने की कोशिश करते हुए निबंध में आचार्य द्विवेदी कहते हैं, छायावाद से लोगों का क्या मतलब है कुछ समझ में नहीं आता। शायद उनका मतलब है कि किसी कविता के भावों की छाया यदि कहीं अन्यत्र जाकर पड़े तो उसे छायावादी कविता कहना चाहिए। तो ये महावीर प्रसाद द्विवेदी का कथन है। आगे नामवर सिंह के एक चीज आप लोग ध्यान में रखिए कि जिसको मैंने अंडरलाइन किया है वो नामवर सिंह का कथन है। नामवर सिंह लिखते हैं कि छायावाद केवल आधुनिक काव्य प्रवृत्ति रह गई और रहस्यवाद सनातन तथा चिरंतन। काफी इंपॉर्टेंट ये कोटेशन है कि ये नामवर सिंह द्वारा कहा गया है कि छायावाद केवल आधुनिक काव्य प्रवृत्ति रह गई और रहस्यवाद सनातन तथा चिरंतन। इसी टाइप से कथन इस समय परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं, तो ध्यान में रखिए कि ये नामवर सिंह का है। आगे वे लिखते हैं कि छायावाद विविध यहाँ तक कि परस्पर विरोधी सी प्रतीत होने वाली काव्य प्रवृत्तियों का सामूहिक नाम है। छायावाद विविध यहाँ तक कि परस्पर विरोधी सी प्रतीत होने वाली काव्य प्रवृत्तियों का सामूहिक नाम है। छायावाद के संदर्भ में ही आगे वे लिखते हैं कि छायावाद व्यक्तिवाद की कविता है। देखिए ये कोटेशन इतना दूर तक भी पूछा जा सकता है कि किसका कथन है कि छायावाद व्यक्तिवाद की कविता है, जिसका आरंभ व्यक्ति के महत्व को स्वीकार करने और करवाने से हुआ, किंतु पर्यवसान संसार और व्यक्ति की स्थायी शत्रुता में हुआ। आगे लिखते हैं कि बीसवीं सदी की काव्य सीमा में प्रवेश करने पर हिंदी कविता के पाठक का ध्यान सबसे पहले जिस विशेषता की ओर जाता है वह है वैयक्तिक निर्भीकता और साहस दिखलाया, वह पहले किसी कवि में नहीं मिलता है। तो छायावाद की जो सबसे पहली विशेषता यहाँ पर है वैयक्तिक निर्भीकता। आगे वे लिखते हैं कि आधुनिकता लिरिक अथवा प्रगीत इसी वैयक्तिकता के प्रतीक है। यानी कि जब भी आधुनिकता की बात की जाए तो आधुनिकता, लिरिक अथवा प्रगीत इसी वैयक्तिकता, जो निर्भीक वैयक्तिकता है, उसके प्रतीक के तौर पर प्रयोग किए गए। आप देखेंगे कि छायावाद की एक खास विशेषता रही है प्रगीत शैली में कविताओं को लिखना। आगे वे लिखते हैं कि मध्य युग के संत भक्त और रीतिवादी कवि प्रायः निर्वैयक्तिक ढंग से अपनी बातें कहते थे। ऐसा नहीं है कि छायावादी कवि ही सबसे पहले वैयक्तिक प्रधान कविताएं लिखना शुरू किए, इसके पहले भी मध्य युग के संत कवि और रीतिवादी कवि भी निर्वैयक्तिक ढंग से कविताएं या फिर अपनी बातें कहते थे। वे लिखते हैं कि संतों और भक्तों के विनय पदों में जो वैयक्तिक ढंग दिख, दिखाई पड़ता है वह केवल भगवान के प्रति निवेदन है। अब यहाँ पर देखिए अंतर किया जा रहा है कि संतों और रीतिवादी कवियों ने तो निर्वैयक्तिक ढंग से अपनी बातें कही हैं, लेकिन संतों ने और भक्तों ने विनय विनय पदों के यूज करने के लिए, उनको कहने के लिए वैयक्तिक ढंग को अपनाया और भगवान के प्रति निवेदन किया। अपने वैयक्तिक जीवन के विषय में वे प्रायः मौन ही रहते थे और काव्य में अपने प्रणय संबंधों की चर्चा की बात तो उस समय सोची भी नहीं जा सकती थी। ये बात नामवर सिंह मध्ययुगीन संत कवियों और भक्त कवियों के बारे में कह रहे हैं। आगे लिखते हैं कि इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि उस समय व्यक्ति सामाजिक मर्यादाओं से कितना बंधा हुआ था। वर्तमान समय में भी आप जब देखते हैं कि कोई व्यक्ति जब सामाजिक मर्यादाओं से बंधा रहता है तो वो कोई चीज़ खुल कर नहीं बोलता है, खासतौर से जो प्रणय संबंध है उन पर कोई खुल कर नहीं बोलता है, उसी की तरफ संकेत किया जा रहा है। आगे लिखते हैं कि व्यक्तिगत अनुभूतियों की अभिव्यक्ति में आधुनिक कवि ने जो खड़ा किया है, आत्मकथा उसका विषय हो गया और मैं उसकी शैली हो गई, मैंने मैं शैली अपनाई। और छायावादी कवियों ने कविता के माध्यम से ही अपनी आत्मकथाओं के बारे में चर्चा किया है कि दुख ही जीवन की कथा रही, अब तक जो न कही। इसी टाइप से जयशंकर प्रसाद की भी आत्मकथा का कुछ अंश अंश पत्रिका में प्रकाशित हुआ था। तो ये सारी स्टोरी आप लोग सुने होंगे। आगे वे लिखते हैं कि प्रसाद ने तो स्पष्टतः अपनी आत्मकथा का स्पष्टीकरण ही लिख डाला और निराला ने सबकी ओर से स्वीकार किया कि मैंने मैं शैली अपनाई। पंत जी ने उच्छ्वास, आंसू और ग्रंथि में प्रणयानुभूति की अबाध अभिव्यक्ति की है। अगर परीक्षाओं में पूछ लिया जाए कि उच्छ्वास, आंसू और ग्रंथि नाम की जो रचना है वो किस विषय पर आधारित है, तो उनका जो विषय है वो है प्रणयानुभूति। उच्छ्वास की सरल बालिका कोई आध्यात्मिक सत्ता नहीं है और न उसके साथ व्यक्त किया हुआ प्रणय संबंध कोई आध्यात्मिक भावना है। ये नामवर सिंह का कथन उच्छ्वास नामक रचना के ऊपर है जो कि पंत द्वारा लिखी गई है। आगे वे लिखते हैं कि प्रसाद का आंसू भी मूलतः इसी प्रकार का मानवीय प्रेम काव्य है। अगर आंसू की बात की जाए तो उसकी जो विषय वस्तु है वो है मानवीय प्रेम का काव्य है। निराला का विप्लवी बादल इसी वैयक्तिक विद्रोह का अग्रदूत है। तो एक एक जो यहाँ पर पॉइंट्स बनाए गए हैं उन पॉइंट्स को अपने ध्यान में रखिए कि नामवर सिंह छायावाद पर विचार करते हुए कवियों और प्रवृत्तियों तथा रचनाओं के बारे में क्या उनका मंतव्य रहा है। आगे वे लिखते हैं कि सरोज स्मृति 1935 और वन बेला, जो कि 1937 में सरोज स्मृति और वन बेला में यही वैयक्तिक विद्रोह और भी खुलकर व्यक्त हुआ है। यानी कि दोनों रचनाएं निराला की हैं, सरोज स्मृति और वनवेला, और दोनों में वैयक्तिक विद्रोह खुलकर व्यक्त हुआ है। ये रचनाएं कवि की आप बीती से अनावृत आख्यान है। आप बीती मतलब आत्मकथा इसको कहा जा सकता है। ये रचनाएं कवि की आप, आप बीती से अनावृत आख्यान ही कही जा सकती हैं, चाहे वो सरोज स्मृति हो, वनबेला हो, राम की शक्ति पूजा हो। ये सारी रचनाएं कैसी हैं? अनावृत आख्यान के अंतर्गत ही हैं। जिस तरह निजी बातें यहाँ एकदम खरे ढंग से कही गई हैं। छाया युग का काव्य स्वानुभूति प्रधान होने के कारण वैयक्तिक उल्लास विषाद का सफल माध्यम बन सका है। तो ये बहुत बड़ी बात यहाँ पर नामवर सिंह करें कि छाया युग का काव्य स्वानुभूति प्रधान होने के कारण वैयक्तिक उल्लास विषाद का सफल माध्यम बन सका। प्रसाद में ही नहीं बल्कि निराला, पंत, महादेवी सब में इससे पहले जो आत्मविकास की भावना थी उसने जीवन में तथा काव्य में भाव तथा कल्पना का अभूतपूर्व विस्तार किया। मतलब ये जो वैयक्तिकता रही है आगे चलकर एक नया रूप लेती है, जिसमें कि कवियों के अंदर जो उनका आत्मविकास है, उनकी भावना या फिर काव्य में भाव तथा कल्पना का अभूतपूर्व विस्तार हुआ कवियों के अंदर। इसीलिए लिखते हैं नामवर सिंह कि वस्तुतः यह व्यक्तिवाद ही छायावादी काव्य के विविध वृत्तों का केंद्र बिंदु है। ये कोटेशन हो गया नामवर सिंह का। आगे बात करते हैं कि व्यक्तिवाद ने छायावादी कवि में यदि एक ओर वैयक्तिक अभिव्यक्ति की आकांक्षा उत्पन्न की तो दूसरी ओर संपूर्ण दृष्टिकोण को व्यक्तिनिष्ठ बना दिया। देखिए ये कोटेशन सब एक एक कोटेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है परीक्षाओं के दृष्टिकोण से। यहाँ पर दो तरीके की बातें कही जा रही हैं। लिखा जा रहा है कि व्यक्तिवाद ने छायावादी कवि में यदि एक ओर वैयक्तिक अभिव्यक्ति की आकांक्षा उत्पन्न की तो दूसरी ओर संपूर्ण दृष्टिकोण को व्यक्तिनिष्ठ बना दिया। छायावादी कवि संसार की सभी वस्तुओं को आत्मरंजित करके देखने का अभ्यास हो गया। विश्व की व्यथा से स्वयं व्यथित होने की जगह वह अपनी व्यथा से विश्व के व्यथित होने की कल्पना करने लगा। तो देख रहे हैं कि कैसे एक अंतर्विरोधी बातें यहाँ पर लिखी जा रही हैं और जितने भी परीक्षाओं में कोटेशन देखेंगे सब अंतर्विरोधी आधारों पर ही पूछे जाते हैं और वही इंपॉर्टेंट होते हैं। आगे नामवर सिंह लिखते हैं कि छायावाद के व्यक्तिनिष्ठ दृष्टिकोण को समझने के लिए उसके पूर्ववर्ती द्विवेदी युग के विषयनिष्ठ अथवा तथ्यपरक काव्य को ध्यान में रखना आवश्यक है। यानी कि अगर छायावाद के व्यक्तिनिष्ठ दृष्टिकोण को समझना है तो उसके पहले के कालखंड को भी देखना पड़ेगा।
लिखते हैं कि द्विवेदी युग का काव्य शुक्ल जी के शब्दों में जहाँ इतिवृत्तात्मक था, वहीं छायावादी काव्य रागात्मक हो उठा। तो ध्यान में रखिए कि जो द्विवेदी युग की खास विशेषता रही है इतिवृत्तात्मकता, वो शुक्ल जी का दिया हुआ शब्द है। नामवर सिंह लिखते हैं कि शुक्ल जी के शब्दों में द्विवेदी युग जहाँ इतिवृत्तात्मक था, वहीं छायावादी काव्य रागात्मक हो उठा था। आगे लिखते हैं कि छायावादी कवियों ने प्रकृति के छिपे हुए इतने सौंदर्य स्तरों की खोज की कि वह आधुनिक मानव के भौतिक और मानसिक विकास का सूचक है। छायावाद के व्यक्तिनिष्ठ दृष्टिकोण ने प्रकृति सौंदर्य में ही सूक्ष्मता नहीं दिखाई, बल्कि मानव सौंदर्य में भी स्थूल शारीरिकता की जगह स्वस्थ मांसल तथा भावात्मक सुषमा की प्रतिष्ठा की है। तो ये कोटेशन भी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि छायावाद के व्यक्तिनिष्ठ दृष्टिकोण ने प्रकृति सौंदर्य में ही सूक्ष्मता नहीं दिखाई, बल्कि मानव सौंदर्य में भी स्थूल शारीरिकता की जगह स्वस्थ मांसल तथा भावात्मक सुषमा की प्रतिष्ठा की है। ये कथन हो गया नामवर सिंह का। प्रवृत्ति को भी आप लोग समझते जाइए। आगे वे तुलना कर रहे हैं कि मध्य युग के कवि नारी की जिन भौहों को कभान समझते थे, छायावादी कवि के लिए उन्हीं करुण भौहों में था आकाश। तो देख रहे हैं कि मध्य युग की तुलना बार बार छायावादी कवियों से की जा रही है। आगे लिखते हैं कि कामायनी में नारी की लज्जा का जो भव्य चित्रण हुआ है वह संपूर्ण भारतीय साहित्य में अद्वितीय है। प्रसाद जी का नारी सौंदर्य चित्रण पंत जी की तरह भाव प्रधान होते हुए भी कहीं अधिक मांसल है, लेकिन प्रसाद जी से भी इस विषय में आगे निराला है। तो आप देख रहे हैं कि नामवर सिंह एक ही साथ तीन कवियों की चर्चा कर रहे हैं, प्रसाद, पंत और निराला के जो नारी सौंदर्य चित्रण है वो एक दूसरे से बढ़कर है। प्रसाद है पहले, फिर उनसे भी बढ़कर पंत है, फिर पंत से भी बढ़कर आगे निराला है। तो इन तुलनात्मक कोटेशंस को भी बिल्कुल ध्यान में रखिए। आगे वे लिखते हैं कि निराला का जो नारी सौंदर्य है वो छायावादी कवियों में सबसे श्रेष्ठ मान रहे हैं नामवर सिंह, और इसी को जोड़ते हुए आगे लिखते हैं कि उन्होंने अपनी पुत्री सरोज की स्मृति में शोक गीत लिखते हुए एक स्थल पर उसके सौंदर्य का भी स्मरण किया है। तो जब आप सरोज स्मृति पढ़ेंगे तो इस कोटेशन को जरूर ध्यान में रखेंगे कि हालांकि सरोज स्मृति शोक गीत है और हिंदी साहित्य में पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई कवि अपनी पुत्री के ऊपर कविता लिखा है, उसकी स्मृति में लिखा है, जो कि शोक गीत के रूप में फेमस हो गई है और उसके सौंदर्य का भी उन्होंने स्मरण किया है। ये बहुत ही बड़ी बात है। जब भी सरोज स्मृति आप पढ़ें तो इस अंश को जरूर ध्यान में रखें।
आगे महादेवी वर्मा के कोटेशंस को भी वो रेखांकित कर रहे हैं कि महादेवी के शब्दों में सौंदर्य की स्थूल जड़ता से मुक्ति मिलते ही नारी को प्रकृति के समान ही रहस्यमय शक्ति और सौंदर्य प्राप्त हो गया, जिसने उसके मानसिक जगत से पिछली संकीर्णता ढो डाली। तो इसको ध्यान में रखिए कि ये किसका कथन है, हो सकता है कि ये पूछ लिया जाए, तो महादेवी वर्मा का ये कोटेशन है। आगे नामवर सिंह लिखते हैं कि व्यक्तिवाद के मूल से छायावाद में जो तीसरी बात पैदा हुई वह है भावुकता। तो इसके पहले वैयक्तिकता, प्रकृति चित्रण, स्वच्छंदता इत्यादि के बारे में बातचीत हुई। अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि व्यक्तिवाद के मूल से छायावाद में जो तीसरी बात पैदा हुई थी वो थी भावुकता। यानी छायावादी कवियों के अंदर अंतर भावुकता का भी पुट दिखाई पड़ता है। लिखते हैं कि छायावादी कवि का विद्रोह वैयक्तिक था। छायावाद की आरंभिक कविताओं में उच्छ्वास और आंसू का बाहुल्य इसलिए है, कवि की इस मन स्थिति को उसकी असामाजिकता तथा एकांत प्रियता ने और भी गहरे विषाद से रंग दिया। जिन कवियों में स्पष्ट उच्छ्वास और आंसू नहीं है, उनमें एक विलक्षण प्रकार का विषाद दृष्टिगोचर होता है। प्रसाद के झरना का विषाद तथा उनके स्कंदगुप्त की अवसाद और उदासी से मिली जुली विषण मन स्थिति ऐसी ही है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि छायावादी कविताओं की ही चर्चा नहीं हो रही है, बल्कि उस समय की जितनी भी रचनाएं, चाहे नाटक हो, चाहे उपन्यास हो, कहानी हो, सबको यहाँ पर एक तरीके से जोड़कर अध्ययन करने का प्रयास किया गया है। तो जिन लोगों ने स्कंदगुप्त पढ़ा होगा, झरना पढ़ा होगा, तो इन दोनों रचनाओं के अंतर्गत जो विषाद का चित्रण किया गया है, मन स्थिति का चित्रण किया गया, उसको आप आराम से पकड़ पाएंगे। आगे लिखते हैं कि कामायनी के एकाकी मनों की आरंभिक चिंता और निराशा इसी विषाद के दूसरे पहलू में है। पंत जी का उन्मन गुंजन भी ऐसा ही है। अब पूछ लिया जाएगा कि उन्मन गुंजन किसकी रचना है, तो ये गया पंत जी का। आगे वे तुलना करते हुए लिखते हैं कि कबीर, सूर, तुलसी के करुणा विगलित आर्त आत्मनिवेदन में भी परिणत वय और धीर स्वभाव का संयम है। तो मध्ययुगीन कवियों की चर्चा यहाँ पर कर रहे हैं कि उनकी जो करुणा विगलित आर्त आत्मनिवेदन है में भी परिणत वय और धीर स्वभाव का संयम है, किंतु छायावादी कवि में उच्छ्वल भावुकता का अबाध उद्गार है। तो बार बार आप देख रहे हैं कि नामवर सिंह छायावादी कवियों की तुलना मध्ययुगीन कवियों से कर रहे हैं और उन्होंने तुलना करते हुए बताया कि मध्ययुगीन कवियों का जो आत्मनिवेदन है उसमें संयम है, लेकिन छायावादी कवियों में क्या है? उच्छलता है और अबाध उद्गार है, भावुकता का पुट है। आगे लिखते हैं कि यहाँ तक कि भावुकता छायावाद का पर्याय हो गई, यानी कि भावुकता और छायावाद में कोई अंतर ही नहीं रहा, इतना उन्होंने भावुकता प्रधान रचनाएं लिखना शुरू कर दी। आमतौर से लोगों में छायावादी कहने के माने ही था किसी को अत्यंत भावुक कहना। पहले लोग जैसे किसी को बोलते थे कि ये छायावादी हैं, तो इसका अर्थ यही निकाला जाता था कि ये बहुत भावुक है। वर्तमान समय में भी अपने दोस्त मित्र यारों में जब आप सभी बात करते हैं तो कोई ना कोई कोई किसी को बोल देता है कि ये स्वच्छंदतावादी हैं, ये प्रगतिवादी हैं, ये प्रयोगवादी हैं। तो उस जमाने में जब कहा जाता था कि ये छायावादी हैं तो उनका सामान्य अर्थ निकाला जाता था कि ये बहुत ही भावुक व्यक्ति है, प्रकृति को अलग ढंग से देख रहा है, मनुष्य को अलग ढंग से देख रहा है, अपनी व्यथा को अलग ढंग से देख रहा है। तो ये बात थी। आगे नामवर सिंह लिखते हैं कि निसंदेह विकास क्रम में यह भावुकता धीरे-धीरे कम होती गई और कैशोर भावुकता का स्थान प्रौढ़ चिंतन ने ले लिया। तो बाद में आप देख रहे हैं कि कैसे छायावादी कवियों में बदलाव हो रहा है। शुरू शुरू में उनमें भावुकता की मात्रा ज़्यादा थी, लेकिन जैसे जैसे वो आगे बढ़ते गए फिर वो प्रौढ़ चिंतन करना शुरू किए। ठीक है, आगे लिखते हैं कि कैशोर भावुकता ने छायावादी कवि को ऐसे अंतर्दृष्टि दी जिसे कल्पना शक्ति कहते हैं। आप जानते हैं कि कल्पना शक्ति तीन लोगों में ज़्यादा होती है, एक होती है पागल, प्रेमी और कवि। इन तीनों में कल्पना की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। तो जब आप किसी से प्रेम करते हैं तो आपकी कल्पना शक्ति काफ़ी प्रबल होती है। जैसे आपने अपने दोस्तों को देखा होगा कि जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड होते होंगे वो ज़्यादा कल्पनाशील रहते हैं कि आज क्या करना है, कल क्या करना है, सोचते रहते हैं हमेशा। वैसे ही कैशोर, कैशोर यहाँ पर किशोरावस्था के लिए शब्द प्रयोग किया गया है। कैशोर भावुकता ने छायावादी कवि को ऐसी अंतर्दृष्टि दी कि जिसे कल्पना शक्ति कहते हैं। आगे वे लिखते हैं कि छायावादी भावुकता और कल्पना में अन्योन्याश्रित और अभिन्न संबंध है, यानी कि छायावादी भावुकता और कल्पना इन दोनों में आपस में बहुत ही गहरा संबंध है। छायावादी कवि इसी रोमांटिक अथवा स्वच्छंद कल्पना को केवल कल्पना नाम से ही पुकारते थे। संभवतः कल्पना शब्द का जितना अधिक प्रयोग और उसकी जितनी लोकप्रियता छायावाद के द्वारा मिली उतनी पहले कभी न मिली थी। यहाँ पर भी इंडिकेशन नामवर सिंह ने कर दिया कि कल्पना शब्द को जितना इज्जत सम्मान छायावादी कवियों ने दिया उतना शायद उसके पहले के कवियों ने नहीं दिया था। आगे इस चीज़ को और स्पष्ट करते हुए लिखते हैं कि छायावाद युग में कल्पना कविता का पर्याय हो गया। निराला ने कविता को कल्पना के कानन की रानी कहा है। ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए हो सकता है परीक्षा में पूछ लिया जाए कि कल्पना के कानन की रानी किसने कहा कल्पना को, तो हो गया निराला। और पंत ने अपने पल्लव की कविताओं को कल्पना से बिह्वल बाल कहा है, यानी कि पंत और निराला दोनों ने कल्पना पर काफी जोर दिया और दोनों ने अलग-अलग नाम से इसको पुकारा है, जिसको कि आप लोगों ने समझ लिया होगा और नोट भी कर लिया होगा। आगे लिखते हैं कि कल्पना छायावादी कवि के मन की पांख थी, वह उसकी स्वतंत्रता, मुक्ति, विद्रोह, आनंद आदि की आकांक्षाओं की प्रतीक थी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर नामवर सिंह कह रहे हैं कि कल्पना छायावादी कवि के मन की पांख थी। देखिए इतना ही कोटेशन आ जाएगा तो आप तमाम किताबों में खोजना शुरू कर देंगे कि ये किसका कथन है, कहाँ से पूछ लिया गया, हमने तो सरस्वती पांडे पढ़ा था लेकिन उसमें तो नहीं मिला। तो इस टाइप से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि कल्पना छायावादी कवि के मन की पांख थी, किसका कथन है। लेकिन इस चीज़ को आगे वो क्लियर करते लिखते हैं कि वह उसकी स्वतंत्रता, मुक्ति, विद्रोह, आनंद। पांख यहाँ पर किस चीज़ का प्रतीक है? स्वतंत्रता का है। अगर किसी भी पक्षी के पास अगर पंख नहीं है तो वो उड़ नहीं पाएगा। इसीलिए अगर किसी को आपको बन गुलाम करना है या फिर उसको अपने नियंत्रण में रखना है पक्षी को, तो उसके पंख को तोड़ दीजिए तो वो क्या हो जाएगा, मुक्ति विहीन हो जाएगा। तो इसीलिए कहा गया कि कल्पना के माध्यम से ही छायावादी कवि अपने मन की उड़ान को उड़ाते हैं, जितना दूर तक ले जाना है ले जाते हैं। छायावाद की, छायावाद युग की अधिकांश प्रतिमाएं छायाजीवी हैं, उसी तरह अधिकांश पात्र स्वप्नजीवी हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात कही जा रही है कि छायावाद युग की अधिकांश प्रतिमाएं छायाजीवी हैं, उसी तरह अधिकांश पात्र स्वप्नजीवी हैं। अंतर्दृष्टिदायिनी कल्पना और जीवनदायिनी, जीवन शक्तिदायिनी कल्पना, इन दोनों की सुंदर अभिव्यंजना छायावादी काव्य में हुई है। ध्यान रखिए, दो तरीके की कल्पनाओं की चर्चा की जा रही है। एक तो कल्पना है अंतर्दृष्टिदायिनी कल्पना और दूसरी कल्पना है जीवन शक्तिदायिनी कल्पना, और इन दोनों की सुंदर अभिव्यंजना छायावादी काव्य में हुई है। इसका कथन है नामवर सिंह का। आगे वे लिखते हैं कि कल्पना छायावादी कविता की मौलिक विशेषता है। इसी ने कवि को रहस्यदर्शी बनाया, असीम और अनंत की सार्वभौम अनुभूति दी, अति परिचित वस्तुओं में भी अपरिचित सौंदर्य उद्घाटन की अंतर्दृष्टि दी तथा विरूप वस्तुओं को भी रूपमय बनाने की क्षमता प्रदान की। इसी ने कवि में नवीन ऐन्द्रिय बोध जगाए और अभूतपूर्व संवेदनशीलता उभारी। तो कल्पना के महत्व पर पूरा विस्तार से यहाँ पर विचार किया है नामवर सिंह ने। आगे लिखते हैं कि वर्ण विवेक की तरह छायावादी कवियों ने ध्वनि संबंधी सूक्ष्मताओं की ओर भी ध्यान दिया, यानी कि वर्ण विवेक की तरह छायावादी कवियों ने ध्वनि पर भी जोर दिया। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये ध्वनि क्या है, वर्ण क्या है। जब हम किसी चीज़ को बोलते हैं तो वो ध्वनि के अंतर्गत आती है, और जब उसी ध्वनि को हम लिख देते हैं तो वो वर्ण हो जाता है। जैसे मैंने केवल बोला क तो वो ध्वनि हो गया, और मैंने लिख दिया क तो ये क्या हो गया, वर्ण हो गया। आगे बात करते हैं, छायावाद को उत्तराधिकार में द्विवेदी युग में इतिवृत्तात्मक शब्द समूह प्राप्त हुआ था, जिसके द्वारा न तो वैयक्तिक अनुभूति की भावुक अभिव्यंजना हो सकती थी और न वस्तुगत सूक्ष्म सौंदर्य का चित्रण हो सकता था, परंतु छायावादी भावुकता का विद्युत स्पर्श होते ही कल्पना के पंखों का सहारा पाकर जड़ भाषा उन्मुक्त आकाश में उड़ चली। तो इस कोटेशन को बिल्कुल ध्यान में रखिए कि ये सब नामवर सिंह की बातें हैं। आगे भी लिखते हैं कि अतीत यात्रा में कालिदास, भवभूति, बाणभट्ट आदि संस्कृत कवियों की ललित पदावली मन के साथ लिपट लिपटी हुई चली आई। अपने मध्ययुगीन ब्रजभाषा काव्य के भी अनेक शब्द जो संस्कार स्वरूप अवचेतन में पड़े हुए थे ऊपर आ गए। रविंद्रनाथ की संस्कृत शब्दावली, बंगला कविताओं की गूंज ने भी नवीन शब्दों का वातावरण तैयार कर दिया। अंग्रेजी की रोमांटिक कविताओं को पढ़ते पढ़ते भी काफ़ी शब्द मन ही मन अनुदित होते रहे। आप देख रहे हैं कि अलग-अलग परंपरा के कवियों की चर्चा की जा रही है। यहाँ पर संस्कृत परंपरा को लिया गया, फिर यहाँ पर मध्ययुगीन कवियों के बारे में चर्चा की गई है, खासतौर से ब्रज भाषा, फिर रविन्द्रनाथ टैगोर की भी चर्चा की जा रही है, फिर अंग्रेजी के कविताओं कवियों के बारे में चर्चा की जा रही है। तो सबका प्रभाव छायावादी कवियों पर कुछ न कुछ पड़ा है। आगे वो लिखते हैं कि छायावादी कविता का शब्द सौंदर्य उसके स्वतंत्र शब्दों में उतना नहीं जितना शब्दों के लयमय क्रम में है। तो अलग-अलग व्यक्तियों और भाषाओं के बारे में ऊपर नामवर सिंह ने विचार किया और अंत में वो कहते हैं कि छायावादी कविता का शब्द सौंदर्य उसके स्वतंत्र शब्दों में उतना नहीं है जितना शब्दों के लय क्रम में है, तो जिस पे ज़्यादा उन्होंने जोर दिया है। आगे लिखते हैं कि पंत के शब्द अपेक्षाकृत छोटे, असंयुक्त वर्ण वाले, हल्के तथा वायवीय हैं। यहाँ पर देखिए पंत के शब्दों की विशेषता बताई जा रही है कि उनके शब्द अपेक्षाकृत छोटे हैं, असंयुक्त हैं और हल्के तथा वायवीय हैं। वहीं प्रसाद के बारे में बता रहे हैं कि प्रसाद के शब्द अधिक प्रगाढ़, मधुमय और नादानुकृतिमय है। ध्यान में रखिए कि ये सब कोटेशन अगर वन लाइनर में आएंगे तुरंत आपके दिमाग में आएगा कि ये नामवर सिंह का है। पंत प्रसाद के बाद वो महादेवी वर्मा के बारे में लिखते हैं कि महादेवी के शब्दों में रुपये की सी स्पष्ट ठुनक और खनक है। तो ये देखिए इंपॉर्टेंट है, इसी तरीके के कथन परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और अगर आ जाएगा तो फिर लगेगा कि ये प्रश्न कहाँ से पूछ लिया गया। लिखते हैं नामवर सिंह कि महादेवी के शब्दों में रुपये की सी स्पष्ट खनक और खनक है। निराला के चर्चा करते हुए लिखते हैं कि निराला में संधि समास युक्त विविध जाति और ध्वनि वाले शब्दों में भी अनुप्रासमय व्यंजन संगीत उत्पन्न करने की चेष्टा है।
आगे लिखते हैं कि छायावाद के इन चारों कवियों में निराला को छोड़कर शेष तीनों में सर्वत्र अपने अपने ढंग के प्रायः एक से शब्दों का संकल्प मिलता है, केवल निराला में शब्द चयन की विविधता तथा अनिश्चितता है। तो यहाँ पर निराला अपने समकालीन कवियों से थोड़े से अलग है। नामवर सिंह आगे लिखते हैं कि छायावादी कविता के शब्द समूह का दूसरा पहलू वह है जहाँ अतिशय शब्द मोह दिखाई देता है। मधुर ध्वनि वाले शब्दों के मोह में पड़कर छायावादी कवियों ने प्रायः आवश्यकता से अधिक शब्दों का व्यय किया है। छायावादी कविता में अनावश्यक कल्पना बाहुल्य मिलता है, उसी प्रकार अनावश्यक शब्दों की फिजूल खर्ची भी दिखाई पड़ती है। ये नामवर सिंह का कथन है कि अनावश्यक कल्पना का बाहुल्य तो है ही, लेकिन अनावश्यक शब्दों की फिजूल खर्ची भी है। आगे लिखते हैं कि भावोच्छ्वास की प्रधानता के कारण छायावादी वाक्य के प्रवाह में शब्दों का क्रम प्रायः गड़बड़ा गया है। छायावादी कवियों ने इसी बधी परिपाटी के विरुद्ध पहली स्थापना की कि छंद प्रकृति का मौलिक आधार है भाव, भावलय। मतलब छायावादी कवियों ने पहली बार चली आ रही पारंपरिक परिपाटी के विरुद्ध जाकर एक स्थापना की कि छंद प्रकृति का मौलिक आधार है भावलय। तो यहाँ पर उन्होंने भावलय को जोड़ दिया है कि प्रकृति का मौलिक आधार क्या है, भावलय। आगे लिखते हैं कि छंद, छंदो विधान में भाव विवेक के आगमन से स्वच्छंद छंद अथवा मुक्त छंद का प्रचलन हुआ और निराला जी इसके प्रवर्तक हुए। जब भी मुक्त छंद की बात आती है छायावादी कवियों में तो सबसे पहले निराला जी की चर्चा होती है। इसके बाद आगे वे लिखते हैं कि हिंदी में सफल प्रगति या फिर प्रगीत की रचना सबसे पहले छायावाद में हुई। निराला और महादेवी वर्मा ने इस दिशा में सबसे अधिक काम किया है। यहाँ पर प्रगीत होगा कि हिंदी में सफल प्रगीत की रचना सबसे पहले छायावाद युग में हुई। निराला और महादेवी वर्मा ने इसमें सबसे अधिक काम किया। छंदो वैचित्र की दृष्टि से संभवतः निराला की देन सबसे अधिक है। मतलब छंदों का वैचित्र्य रूप में प्रयोग करने में निराला सबसे महत्वपूर्ण कवि रहे। हालांकि उन्होंने मुक्त छंद की चर्चा की है। अलंकार योजना की दृष्टि से अपने पूर्ववर्ती द्विवेदी युग की तुलना में तो छायावाद आगे है ही, संपूर्ण हिंदी काव्य में भी इसे अद्वितीय कहा जा सकता है। छायावादी कवियों विशेषतः पंत जी ने विशेषणों के प्रयोग में अद्भुत चमत्कार पैदा किया है। तो हो सकता है कि कभी पूछा जाए कि छायावादी कवियों में विशेषणों का प्रयोग अद्भुत तरीके से किसने किया है? सही जवाब होगा पंत ने किया है। इस तरीके से डीपली जो पढ़ाई करेगा वही ऐसे प्रश्नों का जवाब दे पाएगा, वरना आप वन लाइनर किताबों को पढ़ते रहेंगे, चीज़ों को याद तो कर लेंगे लेकिन उस पर विचार करने में आपको दिक्कत होगी। आगे वे लिखते हैं कि चित्रात्मकता छायावादी कविता की बहुत बड़ी विशेषता है। तो तमाम विशेषताओं के बारे में चर्चा करते हुए यहाँ पर चित्रात्मकता की चर्चा की जा रही है कि छायावाद की सबसे बड़ी विशेषता है। विराट उपमाओं के सहारे कभी-कभी बड़े ही मनोरम चित्रों की रचना की। आगे लिखते हैं कि पंत जी के शब्दों में कहना है कि छायावाद काव्य न रहकर केवल अलंकृत संगीत बन गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट कोटेशन है, परीक्षाओं के दृष्टिकोण से पूछा जाता है कि यह किसका कथन है कि काव्य न रहकर केवल अलंकृत संगीत बन गया था छायावाद, किसका कथन है? तो ये पंत का है, नामवर सिंह का नहीं है बल्कि पंत का है। उसका जिक्र उन्होंने इस बुक में किया है। आगे लिखते हैं कि सामंती रूढ़ियों से नारी को मुक्त करके भी छायावादी कवि ने राष्ट्रीय आंदोलन में सहयोग दिया। और आप जानते हैं कि छायावाद को पलायनवाद से भी जोड़ा जाता है और तमाम उस पर आक्षेप लगाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर नामवर सिंह ने पहली बार इसको राष्ट्रीय आंदोलन से भी जोड़ने का प्रयास किया है। आगे वे लिखते हैं कि छायावादी कवि ने नारी को अपमान के पंख और वासना के पर्यंक से उठाकर देवी और सहचरी के उच्च आसन पर प्रतिष्ठित किया। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट कोटेशन है आप सभी की परीक्षा के दृष्टिकोण से। ये किसका कथन है कि छायावादी कवि ने नारी को अपमान के पंख कीचड़ से और वासना के पर्यंक से उठाकर देवी और सहचरी के उच्च आसन पर प्रतिष्ठित किया। छायावादी ने स्पष्ट रूप से अंग्रेजों का विरोध तो नहीं किया, लेकिन परोक्ष रूप से साम्राज्यवाद के विरुद्ध देश प्रेम, जागरण तथा आत्मगौरव का गान गाया है। तो यहाँ पर नामवर सिंह लिखते हैं कि हालांकि छायावादी कवियों ने अंग्रेजों का विरोध सामने आकर नहीं किया, बल्कि इनडायरेक्ट अप्रत्यक्ष रूप से उन्होंने साम्राज्यवाद के विरुद्ध तथा देश प्रेम, जागरण तथा आत्मगौरव का गान गाया है। ठीक है, आगे लिखते हैं कि छायावाद में जहाँ एक ओर सामंती और साम्राज्य मान्यताओं के विरुद्ध इस प्रकार का भावात्मक विद्रोह है, महादेवी जी छायावाद को प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत भले ही कहें, किंतु छायावादी कविता में प्रस्तुत और अप्रस्तुत रूप में प्रकृति की ही प्रधानता है। तो यहाँ पर भी महादेवी वर्मा का एक कोटेशन है कि छायावाद को उन्होंने प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत माना था। ये भी कई बार कोटेशन पूछा जा चुका है परीक्षाओं में, ध्यान में रखिए। और नामवर सिंह अंततः कहते हैं कि प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से छायावादी कविता में प्रकृति की ही प्रधानता है। आगे लिखते हैं कि यूँ तो छायावाद संज्ञा कविता के लिए ही प्रयुक्त होती है, तथापि यह एक व्यापक जीवन दृष्टि थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट कोटेशन है, कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है कि ये किसका कथन है कि छायावाद संज्ञा कविता के लिए ही प्रयुक्त होती है, तथापि यह एक व्यापक जीवन दृष्टि है, केवल कविता तक ही सीमित नहीं है बल्कि ये जीवन दृष्टि भी थी छायावाद। आगे लिखते हैं कि छायावाद आधुनिक खड़ी बोली कविता के स्वाभाविक विकास की चरम परिणति है। फलतः छायावाद द्विवेदी युग का ऐतिहासिक विकास है और इस प्रकार छायावाद हिंदी साहित्य की परंपरा की एक महत्वपूर्ण कड़ी है। आगे लिखते हैं कि काव्य सौष्ठव की दृष्टि से हिंदी साहित्य में भक्ति काव्य के बाद छायावादी काव्य का ही नाम लिया जा सकता है। यानी कि जब भी काव्य सौष्ठव की चर्चा की जाएगी तो भक्ति काव्य के बाद सीधे छायावादी काव्य का नाम आएगा। तो जैसे ही यहाँ पर बोला जा रहा है कि भक्ति काव्य के बाद छायावादी काव्य आ गया तो आपके दिमाग में भक्ति के बाद रीति, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग सब आना चाहिए, सब चीज़ें समझ में आएंगी। ऐसा नहीं है कि उन युगों के काव्य सौष्ठव में कुछ कमी थी, लेकिन नामवर सिंह का यह मानना कि अगर बात की जाए हिंदी साहित्य में काव्य सौष्ठव की तो भक्ति काव्य के बाद छायावादी काव्य ही दूसरे नंबर पर आता है। आगे लिखते हैं कि जिस प्रकार बारहवीं तेरहवीं सदी में शुरू होने वाले मध्ययुगीन सांस्कृतिक पुनरुत्थान का चरमोत्कर्ष सोलहवीं सदी के भक्ति काव्य में हुआ, उसी प्रकार उन्नीसवीं सदी में शुरू होने वाले आधुनिक सांस्कृतिक जागरण का चरमोत्कर्ष बीसवीं सदी के छायावादी काव्य तथा प्रेमचंद के उपन्यासों में हुआ है। ये कथन किसका है? नामवर सिंह का। आगे वे लिखते हैं कि छायावाद में अनुभूति अपेक्षाकृत कम और कल्पना वैभव अधिक है। देखिए, इतना दूर तक सवाल पूछा जा सकता है कथन के रूप में कि किसका कथन है कि छायावाद में अनुभूति अपेक्षाकृत कम और कल्पना वैभव अधिक है, इसीलिए यह भक्ति काव्य के बराबर नहीं आता, फिर भी इसमें मानव हृदय को रसमग्न करने और शक्ति देने योग्य स्थायी गुण बहुत से हैं। तो यहाँ पर बता भी दिया कि भक्ति काव्य के बाद क्यों छायावाद आता है, क्योंकि बताया गया कि अनुभूति अपेक्षाकृत कम है, केवल कल्पना की ही बहुलता है, इसीलिए दूसरे नंबर पर आता है। फिर भी मानव हृदय को रसमग्न करने और शक्ति देने योग्य स्थायी गुण बहुत से हैं। तो इस तरीके से हमने इस वीडियो लेक्चर में आधुनिक साहित्य की प्रवृत्तियां, जो कि सन उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित हुई थी, उसके प्रथम खंड छायावाद पर चर्चा कर लिया है। उम्मीद है कि इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से आप सभी के अंदर छायावाद की प्रवृत्तियां, काव्यगत विशेषताएं और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस तैयार हुए होंगे और एक समझ बनी होगी कि आखिरकार छायावाद है क्या। तो कमेंट्स कर कर जरूर बताएं कि ये वीडियो लेक्चर आप सभी को कैसा लगा। मिलते हैं इसके अगले पार्ट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।